नमस्कार। चपला देवी जी के जीवन का संक्षिप्त परिचय इस प्रकार है। चपला देवी द्विवेदी युग की लेखिका थीं। उनके व्यक्तित्व एवं उनके कृतित्व के विषय में कोई विशेष जानकारी उपलब्ध नहीं है। इतना अवश्य है कि स्वतंत्रता आंदोलन के समय पुरुष लेखकों व साहित्यकारों के साथ साथ अनेक महिलाओं ने भी अपनी अपनी साहित्यिक रचनाओं व अन्य लेखों से स्वतंत्रता आंदोलन को गति प्रदान की थी। उन्हीं महिला लेखिकाओं में से चपला देवी भी एक हैं। कई बार अनेक साहित्यकार इतिहास में स्थान नहीं पा सकते। चपला देवी भी उन्हीं साहित्यकारों में से एक हैं। ये एक ऐतिहासिक सच्चाई है कि सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के विद्रोही नेता धुंधु पंत नाना साहब ने देश को आज़ाद करवाने में अपना सब कुछ दांव पर लगा दिया था। बालिका मैना देवी नाना साहब की पुत्री थी, जिसे क्रूर अंग्रेजों ने जिंदा जला दिया था। उस बालिका मैना देवी के महान बलिदान की कहानी को चपला देवी ने इस गद्य रचना में अभिव्यक्त किया है। प्रस्तुत रचना, जिसका नाम है नाना साहब की पुत्री देवी मैना को भस्म कर दिया गया, जिसके बारे में हम अगली वीडियो में जानेंगे। इस रचना को पढ़कर पता चलता है कि लेखिका चपला देवी ने इसमें अत्यंत सरल, सहज एवं व्यवहारिक भाषा का प्रयोग किया है। वाक्य रचना कुछ स्थलों को छोड़कर व्याकरण की दृष्टि से सही है। तद्भव शब्दावली का सुंदर एवं सार्थक प्रयोग किया गया है। भावात्मक शैली का प्रयोग किया गया है। उनके द्वारा लिखी इस गद्य रचना में बालिका के बलिदान का चित्र सजीव हो उठता है। यही इस पाठ की सबसे बड़ी विशेषता है।